अयोध्या में भगवान श्री राम के भव्य मंदिर निर्माण के लिए देश भर में निधि समर्पण अभियान चल रहा है। ऐसे में कांग्रेस नेता कांतिलाल भूरिया ने एक बयान देकर कई हिंदू संगठनों और भाजपा नेताओं के गुस्से को मोल ले लिया है। अब ताजा गुस्सा रामेश्वर शर्मा ने दिखाया है। उन्होंने कांतिलाल भूरिया के बयान पर तीखी टिप्पणी व्यक्त की है। उन्होंने कांतिलाल भूरिया के लिए कहा कि वे मुगलों के इतिहास को पढ़ने और समझने वाले हैं। राम मंदिर निर्माण की अहमियत को वे क्या समझेंगे।
मुझे आदरणीय कांतिलाल भूरिया जी, जो वरिष्ठ राजनेता हैं, कई बार केंद्र में मंत्री रह चुके हैं, सर्वोच्च न्यायालय ने भगवान श्री राम के भव्य मंदिर निर्माण की अनुमति, करोड़ों हिंदुओं के आस्था का केंद्र, लाखों हिंदुओं की कुर्बानी के बाद बाबर से लड़कर मुकाबला करके अपने मंदिर अस्तित्व अस्मिता को बचाने के बाद, अंग्रेज़ों से लड़ाई लड़ने के बाद, कुछ तथाकथित काले भारतीयों से भी लड़ाई लड़ने के बाद, अब यह स्वर्ण अवसर हम भारत के हिंदुओं के पास आया है कि हम अपने आराध्य के राम मंदिर भव्य बनाने जा रहे हैं। दुनिया का भव्य और विशाल राम मंदिर बनेगा। भारतीय जनता पार्टी का कोई भी इसमें रोल नहीं है। संत समाज, विश्व हिंदू परिषद, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ और सब देश भर के हिंदू जनमानस अवध में राम मंदिर निर्माण के लिए अपनी आहुति दे रहे हैं, स्वेच्छा से समर्पण कर रहे हैं, कोई चंदा वसूली नहीं हो रहा। दिग्विजय सिंह जैसे घनघोर लीगी आदमी ने भी, कांतिलाल भूरिया जी जो आपके दिग्विजय सिंह जी राजनीतिक गुरु हैं, आप उनके इशारे पर बोलते हैं, करते हैं और उनके साथ रहते हैं, उनने भी मजबूरी में सही भगवान राम के भव्य मंदिर निर्माण के लिए राशि दी है। और ये राशि सुप्रीम कोर्ट के निर्णय अनुसार जो ट्रस्ट बना है, उस ट्रस्ट के नाम पर सीधे अकाउंट में जाने के लिए लोग चेक दे रहे हैं, डीडी दे रहे हैं। इस देश का साधु समाज दान कर रहा है। और तो और जो दिन भर भीख मांगकर अपने जीवन यापन करते थे, उनके जीवन यापन में से जो उनने राशि बचाई थी, वो लोग भी राम के भव्य मंदिर निर्माण के लिए अपनी बची हुई राशि को समर्पण करते हैं और ये कहते हैं कि मेरा पैसा राम के काम में लग जाए और राम मुझे जिंदगी में मुझे मुक्ति दे, राम मुझे आशीर्वाद दे। ऐसे साधु संतों ने दिया है, ऐसे अनेक भिखारियों ने दिया है, जिनकी राजनीतिक तौर पर वृद्धि भ्रष्ट हो गई है और जो आज भी बाबर जैसे लुटेरों के तलुए चाटते हैं, वही लोग राम मंदिर का विरोध कर रहे हैं और वो उन्हीं को राम मंदिर का ये चंदा दिख रहा है। ये राम मंदिर का चंदा नहीं, बल्कि राम के प्रति राम भक्तों का समर्पण है। तन भी राम का, मन भी राम का, धन भी राम का, और ये सब मिलाकर राम के काम में लगाने का ये मन आज हर हिंदू और हर हिंदुस्तानी का है।
और इसी भावना से लोग राम भक्त राम मंदिर के निर्माण के लिए कार्य कर रहे हैं। भूरिया जी और किसी सोनिया से समझो कि नहीं समझो, क्योंकि सोनिया जी को शायद समझ में राम नहीं आएंगे, लेकिन दिग्विजय सिंह को जो लीगी होने के बाद भी, जो जिन्ना के आचरण पर चलने के बाद भी, वो भी राम मंदिर को दान दे रहे हैं, तो इसका मतलब क्या है?